आगे बढ़ाते हैं। ये देखिए बैंक निफ्टी का चार्ट है। बैंक निफ्टी में मॉर्निंग से हमको शॉर्ट सेलिंग के कई अपॉर्चुनिटीज़ मिले, जहाँ पर प्राइस खुलते ही वीक हो गया। अच्छा देखिए, बैंक निफ्टी में जहाँ से शॉर्ट सेलिंग हुआ उसके पीछे के रीजन्स आप समझ लीजिए पहले तो। देखिए लोअर लेवल पर अगर अभी शॉर्ट नहीं करना है, अब देखिए अब हम लोग नियर बाई सपोर्ट पहुँचे हैं। अब जब ये लो ब्रेक होंगे उसके बाद कहीं शॉर्ट सेलिंग मिलेगी। और ये भी लो के बाद मैं आपको बता दूँ, अगर आप आवरली टाइम फ्रेम पर पहुँचे तो ये एक अच्छा सपोर्ट एरिया है, है ना। इस सपोर्ट एरिया के ब्रेकडाउन पर अब शॉर्ट होगा, मतलब बाईस हज़ार के नीचे। पहले हम लोगों ने एक लेवल डिस्कस किया था, आप प्रीवियस वीडियो जाकर देखेंगे तो मैंने आपको बताया था बाईस दो सौ बीस से एक अच्छा शॉर्ट पोजीशन हमको मिलेगा। तो अगर बाईस दो सौ बीस को आप यहाँ पर मार्क करें तो आप देखेंगे कि कितना बड़ा वहाँ से आपको एक अच्छा मोमेंटम मिला। देखिए प्राइस में सिंपल है, जब प्राइस रेंज से निकलेगा तब मोमेंटम हायर होंगे, है ना। जब प्राइस रेंज से निकलेगा तो ये देखिए सपोर्ट लेवल था, कल प्राइस यहाँ पर आकर इसके पहले गया, कल भी इसी के अराउंड आकर गया, आज ब्रेकडाउन कर गया। तो जिस कैंडल से ब्रेकडाउन हुआ वहाँ से मोमेंटम देखिए कितना शार्प है, तुरंत प्राइस ने आपको वहाँ से डेढ़ सौ पॉइंट का एक डिप दे दिया इस तरीके के मोमेंटम के लिए। अब देखिए प्राइस वीक है, प्राइस का स्ट्रक्चर वीक है, लेकिन हम लोग नियर बाई सपोर्ट एरिया पहुँच गए ना। तो जब ये ब्रेकडाउन होगा, प्राइस यहाँ से रिट्रेसमेंट स्विंग हाई तक जा सकता है, फिर जब लो ब्रेक करे तब शॉर्ट कर, उसके पहले नहीं, अभी वेट कीजिए। अब यहाँ पर देखिए पॉजिटिव कंसोलिडेशन हुआ है। पॉजिटिव कंसोलिडेशन का मतलब होता है प्राइस ऊपर से या तो सेलिंग उठाने जाएगा, इस स्विंग हाई से उठाए या यहाँ से उठाए, तो अगर जाना चाहता है, या फिर यहाँ पर बाइंग क्रिएट करके दोबारा से ये हाई ब्रेक करके दोबारा रेंज में आ जाए, तो वो चीज़ें हम लोग अब प्राइस अब चलेगा आगे तब देखेंगे। तो अब अगला नेक्स्ट शॉट बनेगा बाईस हज़ार चालीस के नीचे, मेजर आप लेवल को मान सकते हैं अराउंड बाईस हज़ार जब ब्रेक होगा तब आप अगले शॉर्ट्स में एंटर करेंगे। तब तक प्राइस जब तक हायर साइड है तब तक आप लॉन्ग नहीं कर सकते, कब तक? जब तक दोबारा बाईस हज़ार दो सौ तीस के ऊपर मार्केट नहीं आ जाता तब तक। हाँ, यहाँ पे इंट्राडे में दो मिनट के टाइम फ्रेम पर बाइंग अपॉर्चुनिटीज मिल जाती हैं, वो अलग बात है, ठीक है। अच्छा, ये शॉर्ट सेलिंग क्यों हुई जरा वो समझिए। पहले आपको शॉर्ट सेलिंग के कारण समझने होंगे। रीजन एक बार क्लियर हुआ ना तो आगे कभी भी ऐसा प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा तो उसको आप ट्रेड कर पाएँगे। देखिए प्राइस में डोजी फॉर्मेशन होते हैं, तीन से चार रीजन होते हैं किसी प्राइस के गिरने के, एक कारण से कभी प्राइस नहीं गिरता। देखिए एक एंट्रीज अगर सेलर की हुई तो वहां पर प्राइस में आप सोचिए कि पैनिक क्रिएट हो जाएगा, नहीं। सेलर्स को बेचने के तीन से चार कारण चाहिए। इसको मैं ऐसे बोल सकता हूं कि इंस्टीट्यूशनल सेलर बेच रहा है कुछ और प्राइस को देखकर, रिटेलर बेच रहा है कुछ और प्राइस को देखकर, लेकिन दोनों की एंट्री एक ही प्राइस पर होंगी तब वो प्राइस में ज़्यादा पैनिक क्रिएट होगा, ठीक है। अगर ऐसा नहीं हो रहा है, एक ही price action hourly time frame पर शॉर्ट है लेकिन लोअर टाइम फ्रेम पर शॉर्ट नहीं है, या लोअर टाइम फ्रेम पर शॉर्ट है लॉन्गर टाइम फ्रेम पर शॉर्ट नहीं है, तो फिर सभी एंट्रीज एक साथ नहीं बनती हैं तो प्राइस नहीं गिर पाता है, जैसे कि यहाँ पर आपने कल के सेशन में देखा, ठीक है। ये एक, एक अच्छा सपोर्ट लेवल था, एक बार भी टेस्ट नहीं था, अनटेस्टेड जोन था, तो प्राइस टच करने आया तो वहां से पुल बैक मिला। लेकिन प्राइस का अल्टीमेट जोन क्या है? बियरिश। ये एक कमजोर भाव को दर्शा रहा है कि प्राइस धीरे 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 नीचे आ रहा है और आपने प्रीवियस एक सपोर्ट लेवल के आसपास टेस्ट करके ऊपर जाने की कोशिश की। अच्छा ठीक है, यहां तक बात समझ आती है। अब देखिए एक कमजोर भाव, कमजोर भाव को इस तरीके से समझिए कि गिरता हुआ प्राइस जो पहले से गिर रहा है, ठीक है। इसका मतलब है, एक एग्जांपल के साथ हम लोग आगे बढ़ें तो आप लोग बेहतर चीजें से कनेक्टिविटी रखेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं आपको बोलूं कि कोई स्टॉक 500 के प्राइस को ट्रेड कर रहा है और वो 500 से एक बार चार सौ पचानवे आया, चार सौ सत्तानवे आकर फिर गिरा तो 490 आ गया, चार सौ बानवे आकर फिर गिरा तो 480 आ गया, इस तरीके से गिर रहा है। तो आप बोलेंगे कि इसका मतलब है कि यहाँ पर जो सेलर्स नहीं बेच पाए अपॉर्चुनिटी मिस हो गया, यहाँ पर जो सेलर्स नहीं बेच पाए अपॉर्चुनिटी मिस हो गया, यहाँ पर जो सेलर्स नहीं बेच पाए अपॉर्चुनिटी मिस हो गया। तो जिस जब जब प्राइस गिरता है ना, तो एक जो सेलर्स जिनसे अपॉर्चुनिटी मिस होता है वो इंतजार करते हैं पुल बैक का कि दोबारा उनको बेचने का मौका मिले। इसी वजह से ये बीच बीच में पुल बैक आते हैं एंट्रीज के लिए कि सेलर अपनी और एंट्रीज बनाए। कमजोर भाव है, ऊपर उठेगा तो सेलर अपनी पोजीशन बनाएगा, प्राइस में दोबारा पैनिक देखने को मिलेगा। क्लियर है? तो प्राइस जब गिरता है तो सेलर ऊपरी स्तर पर अपनी सेलिंग प्लान कर रहा होता है उस समय, लिमिट ऑर्डर्स इसको आप कहते हैं। पहले से सोच लिया कि अब प्राइस लौट कर आया, यहाँ पे कहीं से रिवर्सल दिखा तो प्रीवियस डायरेक्शन इसका क्या है, ट्रेंड क्या है, नेगेटिव। नेगेटिव ट्रेंड में जितने शॉर्ट सेलिंग के मौके मिलेंगे लगभग लगभग ठीक होंगे। तो जब इस तरीके से आप प्राइस एक्शन को देख रहे हैं तो 500 का प्राइस इस तरीके से गिरते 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 480 आ गया। अब सेलर सोच रहा है उसको बेचने का मौका मिल जाए, किसी तरीके से हायर प्राइस बेचने के लिए मिल जाए। सस्ता भाव, वो 480 का भाव नहीं बेचना चाहता है, वो चाहता है चार सौ पचासी, चार सौ सतासी, अठासी मिल जाए। तो वो इंतजार करेगा ना प्राइस में कि अब प्राइस को 480 से चलकर 485 जाना है, वो भी कमज़ोर भाव है पहले से इंडेक्स का, ठीक है। तो ऐसा प्राइस जब चल कर जाएगा तो उसको समय लगेगा, कमज़ोर भाव को ऊपर तरफ जाने में टाइम लगता है, टाइम टेकिंग प्रोसेस है। तो सेलर यहाँ पर बहुत डरा हुआ होता है इस वजह से कि पता नहीं उसको एंट्री मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, तो वेट कर रहा होता है। तो इस वेट में क्या हो, उसका एक जैकपॉट लग जाए। जैकपॉट लगना समझते हैं कि आज प्राइस क्लोज कर गया 480, अब सेलर माइंडसेट बनाकर बैठा है कि उसको कल बेचने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो असमंजस में है। प्राइस क्या करता है, अगले दिन गैप अप करता है और गैप अप करके खुल ही जाता है चार सौ पचासी, चार सौ छियासी पर। इसका मतलब है कि जो जो सेलर्स यहाँ पर जिनसे अपॉर्चुनिटी मिस हुआ था, अब वो एक साथ झुंड में आएंगे और अपनी अपॉर्चुनिटी को गेन करने की कोशिश करेंगे। जिस प्राइस के लिए उनको घंटों वेट करना पड़ता, चल के आता, उस प्राइस में उनको डायरेक्ट एंट्री का मौका मिल रहा है गैप अप से। तो कमज़ोर भाव में लोअर लेवल से अचानक से कोई बड़ा गैप अप हो जाए और price near by resistance open हो, ये पहला साइन है कि यहाँ पर शॉर्ट सेलर्स इकट्ठे होंगे और एक साथ बड़ी क्वांटिटी एग्जीक्यूट की जाएगी। अच्छा, जब ये बड़ी क्वांटिटी एग्जीक्यूट की जाएगी तो ये प्राइस देखेगा कैसा, वो समझ आता है। देखिए, ऐसा नहीं कि गिरते हुए प्राइस में गैप अप होगा तो प्राइस गिर ही जाएगा, नहीं। गैप अप होगा तो मतलब शॉर्ट सेलर आने चाहिए, जब शॉर्ट सेलर आएंगे तो प्राइस को दोबारा गिरना चाहिए। तो इस गिरने की कड़ी में प्राइस एक्शन कैसा दिखेगा, कैसे पता लगेगा कि इंट्राडे में यहाँ पे शॉर्ट सेलर आ गए या फिर बायर प्राइस को रोक रहे हैं। तो पहली कैंडल जो भी बनेगी रेड बननी चाहिए, रेड कैंडल बनती है या फिर ऊपर से अपर विक बड़ा होगा इस कैंडल का, इस तरीके के दो कैंडल्स के फॉर्मेशन होते हैं। इन दोनों कैंडल्स या फिर डोजी बन जाए, ठीक है। तो इन तीन कैंडल्स में से अगर इन तीनों में से एक भी कैंडल बना और उसके लो ब्रेक हो गए, इसका मतलब है कंफर्मेशन हो गया, जो आपने प्राइस एक्शन को देखा और जैसे समझा वो कंफर्मेशन हो गया कि शॉर्ट सेलर यहाँ पर एग्रेसिव है, उन्होंने अपनी एंट्रीज बना ली हैं हायर लेवल पर।
अब आप उनके साथ शॉर्ट सेलिंग कीजिए। अब देखिए पहली कैंडल यहाँ पर कौन सी बनती है बताइए, ध्यान से देखिए, बहुत सिंपल प्राइस एक्शन होता है, आप लोग कॉम्प्लिकेटेड बनाते हैं, मैं बार बार यही तो बोलता हूँ, प्राइस एक्शन तो बहुत सिंपल है, आप लोग उसको कॉम्प्लिकेटेड बनाते हैं। आइए classes में नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। हमारे ट्रेडर देखिए कितना सिंप्लिसिटी के साथ ट्रेड्स कर रहे हैं, हैजिंग करते हैं, आसानी से बैठे रहते हैं और प्रॉफिट्स बुक कर लेते हैं। कोई market में बहुत ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं होती, बस बाजार को आप अच्छे से समझें, आपको ये पता होना चाहिए आपको पोजीशन कौन सा लेना है, है ना। ये जब तक नहीं पता है तब दिक्कत है। अब यहाँ पर देखिए पहले पाँच मिनट के कैंडल के लो ब्रेक हो गए, गैप अप किया, near by resistance price open हुआ, सारी कंडीशन बता रही है कि यहाँ पर पहली कैंडल के लो ब्रेक होने के बाद शॉर्ट सेलिंग का पोजीशन लीजिए। अब आप शॉर्ट सेलिंग का पोजीशन लेंगे, प्राइस गिर रहा है, ठीक है। अब देखिए, अब आप यहाँ पर एक चीज़ और समझ में आती है कि मॉर्निंग में आपको जब ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हो गया कि शॉर्ट करना है, शॉर्ट करने का दूसरा मतलब क्या मैं बोलता हूँ, sell on rise. Sell on rise का मतलब है कि बाजार थोड़ा सा ऊपर चल के जाए तो हमको बेचने का मौका ढूंढना है, अपॉर्चुनिटी को गेन करना है, इसको कहते हैं सेल ऑन राइज। तो सेल ऑन राइज अब करना होगा तो बताइए हमको क्या करना होगा। सेल ऑन राइज में हम लोग एट एक्सपोनेंशियल यूज करते हैं, सभी को पता है ना मूविंग एवरेज कौन सा यूज करते हैं, एट एक्सपोनेंशियल। और कौन से टाइम फ्रेम से शॉर्ट सेलिंग करते हैं, दो मिनट के टाइम फ्रेम से शॉर्ट सेलिंग करते हैं। बात क्लियर हुआ। अब यहाँ पर एट एमा क्या करना है, नाइन को एट में चेंज करना है, क्लोज को सोर्स को हाई रखना है क्योंकि शॉर्ट सेलिंग करना है, ई एम आई को एस एम ए। अब कुछ लोग कमेंट सेक्शन में आकर बोलेंगे कि ये ई एम आई नहीं है, एस एम आई है, क्योंकि स्मूथिंग लेंथ बदला नहीं और सिंपल मूविंग एवरेज में सिर्फ स्मूथिंग लाइन को बदल रहे हैं, लेंथ नहीं चेंज कर रहे हैं। मैं उनसे बोलूँगा जिस तरीके से मैं सेटिंग बता रहा हूँ ना उसी तरीके से चेंज कीजिएगा। इसमें सिंपल मूविंग एवरेज में ही ई एम आई लगाइएगा, डायरेक्ट ई एम आई यहाँ पर इंडिकेटर में सर्च करके मत लगा लीजिएगा, ठीक है। मेरी बात को समझिए जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग के लिए प्राइस मिला, यहाँ पर पता लग गया कि प्राइस बियरिश है। प्राइस हाई के ऊपर जाकर जैसे ही दोबारा एट एम आई से शॉर्ट सेलिंग कैसे करेंगे, प्राइस ऊपर जाकर जैसे ही दोबारा नीचे आता है यहीं पर बेच देना है, और जब गिर के दोबारा ऊपर से फिर नीचे आए तो फिर शॉर्ट सेलिंग करना है। जितनी बार ये प्रोसेस दोहराया जाएगा उतनी बार आप शॉर्ट सेलिंग करेंगे। कब तक? जब तक प्राइस किसी बड़े टाइम फ्रेम के सपोर्ट या रेजिस्टेंस के पास नहीं पहुंच जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए, ये प्राइस नीचे आया, नीचे आने के बाद यहाँ पर ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद एक कैंडल नीचे क्लोज किया। अब देखिए मेरा एसएल और टारगेट शॉर्ट्स का पोजीशन है, यहाँ पर मैं अपनी एंट्री प्लान कर रहा हूँ, ये मेरा एसएल एरिया है, ये एसएल एरिया है। टारगेट में बताइए क्या ले लूँ, प्राइस तो गिरते ही जा रहा है, बात समझ रहे हैं, कितना भी आप यहाँ पे टारगेट रख सकते हैं। अच्छा, ये आपका पहला एंट्री हुआ, मान लेते हैं आपकी ये एंट्री छूटती है तो दोबारा प्राइस तुरंत ही एंट्री फिर आपको दे रहा है, फिर एंट्री दे रहा है, अब ये फिर गिर के आ रहा है। एक बार आपने यहाँ प्रॉफिट बुक, फिर प्राइस आपको यहाँ ऊपर जाके फिर एंट्री दे रहा है, फिर एंट्री दे रहा है, फिर प्रॉफिट बुकिंग कीजिए, फिर यहाँ पर एंट्री दे रहा है, फिर प्रॉफिट बुकिंग कीजिए। अब देखिए यहाँ पर आते आते प्राइस क्या हुआ, अब हम लोग एक बड़े सपोर्ट एरिया के पास आ गए। अब देखिए आवरली टाइम फ्रेम पर आपको दिखता है ना, ये बाइंग एरिया है, यहाँ पर पिछली बार डिमांड उठी थी, डिमांड उठी थी इन द सेंस, अब ये सेलिंग का जो प्राइस है यहाँ पे कहीं ना कहीं बायर दोबारा खरीदारी की कोशिश करेंगे। अगर ये सेलर स्ट्रांग है तो क्या करेंगे, जितनी भी डिमांड आएगी उसको ब्रेक करेंगे। अब जब दोबारा स्विंग लो ब्रेक होंगे तो फिर एट एम हाई लगा लेंगे, अगर दोबारा स्विंग लो ब्रेक हुआ तो फिर एट एम हाई लगा लेंगे, फिर शॉर्ट सेलिंग करेंगे। तब तक क्या करना है, तब तक प्राइस एक्शन को बिल्ड होने देना है, दोबारा बनने देना है कि यहाँ पर बायर, सेलर, एक्यूमुलेशन, एक्यूमुलेटर और डिस्ट्रीब्यूटर कैसा प्राइस एक्शन का बिहेवियर दिखा रहे हैं, उन सारी चीज़ों पर हमको नज़र रखनी होगी। ठीक है, इस तरीके से आप प्राइस को देखते हैं। अच्छा, अब बैंक निफ्टी का भी एक हम लोग नॉर्मल व्यू ले लेते हैं। देखिए बैंक निफ्टी का क्या है, कल के हाई और कल के लो, चार घंटे के टाइम फ्रेम पर आएंगे ना तो आपको एक डोजी फॉर्मेशन दिखेगा। ये इस डोजी के अंदर जब तक बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है तब तक कोई व्यू नहीं है, नॉन डायरेक्शनल ट्रेड है ये। नॉन डायरेक्शनल का मतलब है आप कॉल और पुट को शॉर्ट करके बैठिए, स्ट्रैडल लेकर बैठिए, स्ट्रैंगल लेकर बैठिए और आपके प्रॉफिट्स आ जाएंगे, जो कि हमारे ट्रेडर्स मॉर्निंग से कर रहे हैं, आसानी से प्रॉफिट आ रहे हैं। ठीक है, आप लोग भी कर सकते हैं। हायर विस्क विक्स है, कल इसका फायदा मिल जाएगा। जो लोग straddle, strangle, iron fly, iron condor को प्रैक्टिकली जानते हैं, ऐसा नहीं कि जो बुक में लिखी गई चीज़ें उनसे आप ट्रेड कर रहे हैं, नहीं, प्रैक्टिकल मार्केट में कैसे इंप्लीमेंट करना होता है जब वो जानते हैं जो लोग, वो बनाकर देखिए और देखिए प्रॉफिट आता है कि नहीं। इस रेंज के अंदर जब तक इस चार घंटे के हाई लो के अंदर ये प्राइस है तब तक नॉन डायरेक्शनल मोमेंटम है। ना तो हम ये कह सकते हैं कि प्राइस हायर साइड चलकर जाएगा, ना ये लोअर साइड चलकर आएगा। जब हाई ब्रेक होगा तो हम कहेंगे लॉन्ग करना है, जब लो ब्रेक होगा तो हम बोलेंगे शॉर्ट करना है। देखिए प्राइस में हम लोग वो ट्रेड करते हैं जो दिखता है, जो अजम्पशन करते हैं वो ट्रेड नहीं करते। अब यहाँ पर आप सोचेंगे लो ब्रेक होगा तो ये अजम्पशन है, अनुमान है, अनुमान को ट्रेड नहीं करते। क्या प्राइस ने ब्रेक किया, क्या नहीं किया, लो ब्रेक किया तो हम लोग कैसे कहते हैं शॉर्ट होगा। यही अगर हाई ब्रेक करेगा तो लॉन्ग करेंगे, जब तक नहीं करता है तब तक ये अनुमान है। तो जो दिखता है उसको ट्रेड कीजिए। तो अभी हमको दिख रहा है कि बायर हायर लेवल पे और सेलर लोअर लेवल पे अग्रेसिव है, इसी वजह से कल का ये कैंडल एक बड़ा डोजी बना है। अब इस डोजी के हाई लो कुछ मार्क करके जब ब्रेक होंगे तब उसको हम ट्रेडेबल बना पाएंगे। बात क्लियर हुआ? तो बैंक निफ्टी के लिए यही आपके लिए अभी सिनेरियो। अगर आप बड़ा टाइम फ्रेम देखें, डेली टाइम फ्रेम, तो वहां भी आपको यही एक कैंडल इस तरीके से दिखता है। ठीक है, जब तक प्राइस इसके अंदर तब तक आप ना तो ये कह सकते हैं कि ये बेरिश है, ना ये बोल सकते हैं बुलिश है। अगर कल के सेशन में कभी भी छियालीस हज़ार आठ सौ ब्रेक हो जाए, छियालीस आठ सौ पचास के अराउंड प्राइस, ठीक है, उसके बाद आप शॉर्ट सेलिंग करेंगे। वहीं अगर यहाँ पर कभी सैंतालीस आठ सौ पचास के ऊपर प्राइस ट्रेड करने लगे, फिर हम लोग लॉन्ग की तरफ बढ़ जाएंगे। तो ये जो प्राइस है इसके बीच का जो मोमेंटम है ये नॉन डायरेक्शनल है। इसमें सिर्फ छोटे ट्रेडर, दो मिनट के ट्रेडर सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ट्रेड कर सकते हैं, जो कि हम लोग क्लासेस में सीखते हैं। ये एक ब्रॉड टॉपिक है। जब आप क्लासेस में आते हैं तो मैं आपको आवरली आवरली एक एक घंटे के सेशन करके ये सारी चीज़ें सिखाता हूँ कि जब प्राइस एक रेंज में हो, नॉन डायरेक्शनल ट्रेड हो, कि प्राइस में कोई मोमेंटम है ही नहीं, डेड है, फिर भी दो मिनट के टाइम फ्रेम पर आप बाइंग करके प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँ, दो मिनट के टाइम फ्रेम पर आपको छोटे-छोटे मोमेंटम देखिए, मॉर्निंग में ये मोमेंटम मिलता है, है ना, उसके बाद इंट्राडे में आप देखिए यहाँ से दोबारा प्राइस शॉर्ट होता है। तो ये छोटे-छोटे से मोमेंटम से बायर्स भी कैच कर लेते हैं जब प्राइस एक रेंज में होता है, लेकिन उसके लिए आपको प्राइस एक्शन की एक अलग समझ होनी चाहिए जो आप क्लासेस में आकर सीखते हैं। चलिए आज के लिए पर्याप्त है, धन्यवाद। कोई भी डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है। धन्यवाद।